नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका आज मैं फिर से नई वीडियो में स्वागत करता हूँ। आज हम लोग तेरह नंबर से लेकर बीस नंबर तक प्रश्न को हल करेंगे और एक एक पॉइंट समझेंगे। हम लोगों ने पिछले वीडियो में बारह नंबर तक प्रश्नों को हल कर लिया है, एक एक पॉइंट समझ लिया है, हम दूसरों को बता भी सकते हैं तो हम लोग यहाँ से तेरह नंबर से बीस नंबर के प्रश्नों को भी आज सीख ही लेंगे। आप लोग सोच रहे हो भैया सीख तो लेंगे लेकिन चैप्टर कौन सा है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये हमारे चैप्टर का नाम है विद्युत। यहाँ पर नहीं लिखे हम लोग, पहला क्वेश्चन हल किए थे, वहाँ पर लिखे थे अच्छे से सजा वजा के विद्युत विद्युत को इंग्लिश में क्या कहते हैं, जो हल करना उसे अच्छे से लिखे थे। यहाँ पर नहीं लिखे थे, क्वेश्चन को केवल नोट किए हैं। तो आप लोग इतना याद रख लो कि विद्युत वाले चैप्टर के अंकित प्रश्न है, जो हमारा तेरह नंबर का प्रश्न है, वो प्रश्न है तो इसे हल करने के लिए आप लोग पीछे की वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग देख लो, ताकि आपको पीछे के सवाल भी समझ में आ जाए। हम लोगों ने दो चैप्टर के अंकित प्रश्नों को हल कर लिया है, एक मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार और एक प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन में छप्पन न्यूमेरिकल है, ताकि उसमें से हम एक एक अंकित प्रश्नों को हल करा दिए हैं, एक एक न्यूमेरिकल को सॉल्व करा दिए हैं। आप लोग इसे देखना, आपको कुछ ना कुछ फायदा ही मिलेगा। तो चलो यहाँ पर देखते हैं तेरह नंबर का प्रश्न। कहा एक तार की लंबाई, हमारा तेरह नंबर का प्रश्न कहा है एक तार की लंबाई दो मीटर है। यहाँ पर हमने लिखा एल बराबर दो मीटर, लंबाई को एल से लिखते हैं। फिर कहा है तथा त्रिज्या दो मिमी है, त्रिज्या को कैसे लिखते हैं? आर दो मिमी है, मिमी को दो बार हम लिख दो वो मिमी हो जाएगा। फिर आगे कहा है यदि धातु के तार के विशिष्ट प्रतिरोधकता, यदि धातु के तार के, यही प्रश्न कंफ्यूज करता है पेपर में। अच्छे से यहाँ पर आप लोग सीखते नहीं हो, फिर पेपर में जाओगे ये आपको कंफ्यूज कर देगा। देखो कैसे घुमा के पूछा है, यदि धातु के तार की विशिष्ट प्रतिरोधकता, अब यहाँ पर प्रतिरोधकता इसे किससे हम दिखाएँगे, ये क्या दिया गया है ये नहीं समझ पाते हो। अच्छे से देखो, अच्छे से समझो तो कहीं भी फंसोगे ही नहीं। देखो क्या दिया है, ये क्या है, ये रो, रो का मान दिया गया है। रो आप लोग जानते हो क्या होता है, रो ऐसे होता है, एकदम पी के जैसा होता है, नीचे इधर पूंछ निकला होता है एकदम से। विशिष्ट प्रतिरोधकता को हम रो से दिखाते हैं और रो का मान हमें दिया गया है, कितना दिया गया है बताओ फटाफट। यहाँ पर हमने बताया दो गुणे सॉरी पांच गुणे दस का पावर माइनस का आठ ohm into metre, ohm metre इतना दिया गया है। विशिष्ट प्रतिरोधकता को हम लोग रो से दिखाते हैं, ये पी के जैसा जो बना है ये हमारा रो है। फिर आगे क्या कहा है, तो तार का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तार का प्रतिरोध पूछा हमसे, मतलब क्या पूछा है, आर का मान पूछा है। मेरे प्यारे दोस्तों प्रतिरोध को हम आर से लिखते हैं, हमसे आर पूछा है तो हम लोग आर यहाँ से निकालेंगे, अच्छे से एक एक पॉइंट सीखेंगे। देखो हम आर कैसे निकालते हैं। हमारा इसमें एक सूत्र होता है रो बराबर रो बराबर आर ए बटे एल। अब तुम लोग सोच रहे होगे भैया ये ये क्या है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये अभी मैं बताऊँगा ये क्या है। एल तो आपको पता ही ये लंबाई है और आर क्या है, ये सब मैं आपको एक एक पॉइंट बताऊँगा कौन क्या क्या है। तो चलो चलते हैं आगे। प्यारे दोस्तों, ये क्या है? ये अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल है, अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल। अच्छे से मैं बोल नहीं पाता हूँ अनुप्रस्थ काष्ठ, तुम लोग ध्यान से देख लेना। ये ये है अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल और आर है प्रतिरोध और यल है तार की लंबाई। और रो तो हम विशिष्ट प्रतिरोधकता को दिखाते हैं, प्रतिरोधकता को रो से दिखाते हैं। तो यहाँ से हमें रो दिया गया है, आर पूछा गया है, तो इसमें हमें कुछ नहीं दिक्कत है। हम क्या करेंगे, आर को यहाँ ले आएँगे और रो को यहाँ ले जाएँगे और अच्छे से हमारा सूत्र सवाल हल हो जाएगा। तो देखो मैं क्या करता हूँ, इस सूत्र को इधर उधर करके अभी देखो मैं आर निकालने के लिए आर बराबर करते हैं। एक एक पॉइंट आपको समझाऊँगा और आप वीडियो को लाइक कर दो फटाफट, वीडियो को लाइक कर दो, मैं अभी आपको एक एक पॉइंट समझाऊँगा। देखो क्या करता हूँ, यहाँ से जब मैं आर इधर लाऊँगा, आर जब इधर लाऊँगा तब क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों, जब आर इधर लाऊँगा तो यहाँ पर हो जाएगा रोयल बटे ये। अब बताओ क्या कर दिया भैया आपने। देखो अब इसके नीचे हम एक कर सकते हैं, बोलोगे भैया हाँ कर सकते हो, तो हम एक कर दिए। अब इसका जब हम कैंची गुणा करेंगे तो हमारा क्या होगा, इसका इसका तो आर ये होगा, तो आर यहाँ पर लिखा है वही, उसी को हम ऐसे कर दिए हैं, आपका मान वही रहेगा। तो यहाँ से हमारा हो गया आर बराबर रोयल ये, ये हमारा हो गया सूत्र आर निकालने के लिए, प्रतिरोध निकालने के लिए। हल्का ऊपर करके मैं भी आपको दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पर हमें कुछ करना नहीं है, सारे मान को फटाफट रख देना है, तुरंत हमारा आंसर आ जाएगा आर का। हमें रो का मान कितना दिया गया है, आर बराबर लिखेंगे, रो का मान कितना दिया गया है, यहाँ पर हमने लिखा था, अभी दिखा रहा हूँ फिर से नीचे कर कर कॉपी को, पांच गुणे दस का पावर माइनस आठ रो का मान दिया गया है। यल कितना दिया गया है, तार की लंबाई दो मीटर, ए का मान कितना दिया गया है मेरे प्यारे दोस्तों, ए का मान हमें कहीं से दिख नहीं रहा। देखो मैं दिखा रहा हूँ क्वेश्चन फिर से एक बार, देखो यहाँ पर ए का मान इसमें हमें कहीं दिख ही नहीं रहा है। ए का मान क्या होगा, तो यहाँ से हम ए का मान निकालेंगे तो हमारा अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल ए बराबर हमारा होता है, ए बराबर हमारा होता है पाई आर स्क्वायर, ये हमारा होता है। तो यहाँ पर हम पाई का मान हमें पता है एक दस तीन दशमलव एक चार या फिर बाईस बटे सात, और आर का मान हमें दिया गया है, फटाफट ए का मान निकाल लेंगे। तो यहाँ से लिखेंगे ए बराबर पाई का मान हम लिखेंगे तीन दशमलव एक चार, अच्छा रहेगा तीन दशमलव एक चार, और आर स्क्वायर का मान कितना है, आर का मान दो मिमी है, इसको हम मीटर में बदलेंगे, दो मिलीमीटर है, हम लोग इसे मीटर में बदलेंगे तो हमारा हो जाएगा ये दो गुणे दस का पावर माइनस तीन, ये हमारा हो जाएगा इसे जब मीटर में बदलेंगे आर का मान।
हो जाएगा। आप इसे या फिर अभी मैं दूसरी से बताऊँगा और निकालने के लिए हम ऐसे इसको कर दिए हैं। हमें पता था कि इसको ऐसे करते हैं, ऐसे मिलीमीटर में दिया होता है तो मीटर में बदलने के लिए दस दस के पावर तीन से गुणा करते हैं। कोई भी संख्या में अगर जो मिलीमीटर में दिया है तो उसमें हम दस के पावर तीन से गुणा करेंगे तो हमारा वो मीटर में बदल जाएगा। यहाँ पर हम रख देते हैं उसी मान को दो गुणे दस का पावर माइनस तीन। ये हो गया हमारा। अब हम यहाँ से इसको हल कर ले रहे हैं। इसका स्क्वायर लगा है। स्क्वायर लगना रहने दो, हम उसे हल कर देंगे और ये हमारा हो जाएगा तीन दशमलव एक चार गुणे इसका स्क्वायर करेंगे तो दो दूना चार और दस का ऐसे ही रहेगा, तीन का यहाँ पर माइनस छः हो जाएगा। यहाँ तक समझ में आया? ये का मान हम लोग निकाल रहे हैं अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल। देखो यहाँ पर भी ए का मान कैसे निकलता है आसानी से। बस ये हमारा आ गया ए का मान। इतना ही रख दो इसे और सॉल्व कर कर इसका इसका गुणा कर कर रख सकते हो, लेकिन हम लोग इतना ही रख देंगे, मीटर स्क्वायर ऐसे लिख दे रहे हैं, ये प्लस हो जाएगा। ये हमारा ए का मान निकल आया है और हम लोग यहाँ से यहाँ पर रख देते हैं ए का मान। क्या निकला? तीन दशमलव एक चार गुणे चार गुणे दस का पावर छः। ये हमारा ए का मान निकला है। अब हम यहीं पर इसको हल कर रहे हैं। इसे देखो एक छोटा सा काट भी सकते हो, छोटा सा इसमें कट भी रहा है। दो एक कम दो दो दूने चार। ये हमारा हो गया। एक बार यहाँ से लिख लेते हैं आर बराबर पाँच गुणे दस का पावर, दस का पावर माइनस आठ। अब इसका मान खत्म हो गया, यहाँ से हो गया तीन दशमलव एक चार गुणे दो गुणे दस के पावर छः। इसका यहाँ पर गुणा कर दो तो यहाँ से आर बराबर हमारा हो जाएगा पाँच गुणे दस के पावर माइनस आठ। ये हमारा हो गया, नहीं दिख रहा है, ऊपर कर रहा हूँ। ये हो गया हमारा आर. यहाँ से अब यहाँ से और नीचे का हल कर ले रहे हैं तो दो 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 चौका आठ बटे आठ, दो एकम दो, दशमलव लगा है, दशमलव लगा दो, दो त्याई छः, दो अंक के बाद दशमलव, दो अंक के बाद दशमलव यहाँ पर लगा दिए, गुणे यहाँ पर दस का पावर हमारा छः हो गया। ये हो गया हमारा। देखो अब यहाँ से क्या करते हैं, इसको हम ऊपर भेज देते हैं ताकि हमारा जल्दी से हल हो जाए और आसान भी हो जाए। देखो यहाँ से क्या कर रहा हूँ, यहाँ से आर बराबर लिखेंगे पाँच गुणा दस के पावर माइनस आठ है, इसको हम ऊपर ले जाएँगे गुणे तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा दस के पावर छः। इसको हम ऊपर भेज दिए और यहाँ से हमारा नीचे हो जाएगा छः दशमलव दो आठ। ये देखो ऊपर करके दिखा रहा हूँ, ये हो गया हमारा। इसको हम दस के पावर छः को ऊपर भेज दिए। अब यहाँ से हमारा हो जाएगा आर बराबर पाँच गुणे दस का पावर यहाँ से घट जाएगा, दस का पावर हमारा माइनस दो हो जाएगा, बटे छः दशमलव दो आठ हो जाएगा यहाँ से हमारा। इधर साइड में हल कर रहा हूँ, नीचे स्पेस नहीं है। यहाँ पर हल करने के लिए अब देखो क्या कर रहे हैं, आर बराबर यहाँ लिखेंगे पाँच गुणा दस के पावर माइनस दो हो गया मेरे प्यारे दोस्तों, छह दशमलव दो आठ, यहाँ से दशमलव हटाएँगे, यहाँ पर दो ज़ीरो बढ़ेगा, आसानी से बढ़ेगा। अब हम इससे इसमें भाग करेंगे तो हमारा हो जाएगा, आप लोग करके देख लीजिए, मैंने, मुझे पता है कितना हो जाएगा। यहाँ से इससे भाग करेंगे तो हमारा होगा सात दशमलव नौ पाँच, ये हमारा हो जाएगा। नहीं सॉरी, यहाँ पर दशमलव यहाँ पर होगा, यहाँ बाद में आएगा गुणे दस के पावर माइनस दो। आप देखो ये हो गया हमारा, इस दशमलव को हम जब यहाँ लाएँगे तो आर बराबर हमारा हो जाएगा सात दशमलव नौ पाँच गुणे, अब ये घात एक बढ़ जाएगी क्योंकि दशमलव यहाँ से हम यहाँ ले आए हैं तो हमारा दस का पावर यहाँ पर हमारा माइनस तीन हो जाएगा। यही हमारा प्रतिरोध, यहाँ पर लिख सकते हैं ओम, यही हमारा आंसर हो गया। आशा मुझे प्रश्न आपको समझ में होगा, हमने एक एक पॉइंट आपको समझाया है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्यारे दोस्तों, हमारा चौदह नंबर का प्रश्न है, कहा एक बेलनाकार पदार्थ की लंबाई, एक बेलनाकार पदार्थ की लंबाई 10 सेंटीमीटर तथा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल दशमलव दो सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि इसकी लंबाई इसकी लंबाई के अनुसार इसका प्रतिरोध 20 ओम हो तो इसका विशिष्ट प्रतिरोधक ज्ञात कीजिए। यह बहुत इजी प्रश्न है, इसे हम अच्छे से हल कर ले रहे हैं। क्या है, यल बराबर में पहले ही दिया गया है लंबाई 10 सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर को हम सीएम से लिखते हैं। और फिर कहा है अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल दशमलव दो सेंटीमीटर है। अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल यानी हमें ए का मान दिया गया है दशमलव दो सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर कहा है यदि लंबाई के अनुसार इसका प्रतिरोध दस ओम हो, यानी हमें आर का मान दिया गया है बीस ओम, सॉरी यहाँ पर हम दस ओम बोल दिए हैं, बीस ओम हो जाएगा। यहाँ से यहाँ पर ऐसे ओम लिखो या ओम का ऐसे चिन्ह बना दो, बात एक ही है। यहाँ से हमें रो पूछा है, विशिष्ट प्रतिरोधकता ज्ञात कीजिए, यानी रो पूछा है तो यहाँ से हम रो निकाल दे रहे हैं। तो हमारा सूत्र हमारा डायरेक्ट होता है रो बराबर रो बराबर आर ए आर ए बटे एल, ये हमारा सूत्र होता है। तो यहाँ से रो बराबर हो जाएगा, आर का मान हमें कितना दिया गया है, आर का मान बीस ओम दिया गया है और ए का मान हमें दिया गया है दशमलव दो और एल का मान हमें दिया गया है दस। यहाँ से इसको काट देंगे, हमारा दो हो जाएगा। यहाँ से हो जाएगा हमारा आर बराबर, हल्का ऊपर करके दिखा रहा हूँ, यहाँ से हमारा रो बराबर हो जाएगा, इसका इसका हम गुणा करेंगे तो हमारा हो जाएगा दो दूना चार, एक अंक के बाद दशमलव, तो एक अंक के बाद दशमलव यहाँ लिख दिए, ये हमारा आंसर हो गया। इसको लिख सकते हो ओम इंटू मीटर, ये तो हमारा आंसर हो गया। आशा मुझे यह प्रश्न आपको समझ में आया होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, पंद्रह नंबर की ओर। हमारा पंद्रह नंबर का प्रश्न है, थोड़ा बड़ा लगेगा पर मैं आपको छोटा करके समझा दे रहा हूँ। आप हल करोगे तो एक पेज में नहीं लगेगा अच्छे से, लेकिन मैं आधे पेज में इस प्रश्न को आपको छोटा कर कर समझाऊँगा। देखो कहा है एक एल्युमिनियम तार की त्रिज्या दशमलव दो पाँच मिलीमीटर है। यहाँ पर हम लिख लेते हैं, सीधे सीधे लिखते चलते हैं। स्मॉल आर बराबर दिया गया है दो दशमलव पाँच मिलीमीटर।
यहाँ पर हल लिखना भूल ही जाते हैं। फिर कहा है, तथा लंबाई पचहत्तर मीटर है। हमें यल का मान दिया गया है पचहत्तर मीटर। यदि तार का प्रतिरोध दस ओम है, प्रतिरोध यानी आर का मान में दिया गया है दस ओम, फिर कहा है तो एल्युमिनियम की प्रतिरोधकता ज्ञात की, यानी हमें रो पूछा है। रो हमें निकालना है, हमें डायरेक्ट सूत्र हमारा होता है, छोटा सा हम करके निकाल रहे हैं अभी। हमारा रो का मान, रो बराबर हमारा होता है, रो बराबर होता है आर ए बटे एल, ये हमारा सूत्र होता है। आपको किताब में हो सकता है सूत्र ना मिले, लेकिन आप इसे एक कॉपी के पहले पेज पर नोट कर लो। कॉपी की जो दफ्तियाँ होती हैं वहीं पर नोट कर लो सूत्र, जितने सूत्र हैं सभी को वहीं पर नोट कर लो, ताकि तुरंत कॉपी को बेटो तुरंत मिल जाए। और कॉपी के पन्ने में मत नोट करना, वहाँ पर नहीं तो हेरना पड़ेगा, टाइम लगेगा। केवल आगे वाले पेज पर नोट कर लो या दफ्ती पर नोट कर लो, तुरंत मिल जाएगा। अब यहाँ से हमें ये का मान नहीं दिया है तो ये का मान यहाँ से निकाल लेते हैं साइड में। इधर देखो, ये ये बराबर हमारा क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ये हमारा पाई है, इसे हम बना पाते हैं। तो यहाँ से ए बराबर हमारा हो जाएगा, पाई का मान कितना होता है तीन दशमलव एक चार या फिर बाईस बटा सात, तो हम लोग तीन दशमलव एक चार रखेंगे। आर का मान हमें कितना दिया गया है दशमलव दो पाँच मिमी है, इसे मी, मीटर में बदलेंगे तो हमारा हो जाएगा दो दशमलव पाँच गुणे दस का पावर तीन, ये हमारा होता है। यहाँ पर जगह नहीं, नीचे लिख दे रहा हूँ दस का पावर माइनस तीन, ये हो जाएगा। तो हमारा यहाँ से हो जाएगा तीन दशमलव एक चार गुणे पच्चीस का वर्ग करेंगे, दशमलव पच्चीस का वर्ग, ऐसे है सॉरी दशमलव पच्चीस ऐसे नहीं पढ़ेंगे, दशमलव एक पाँच पढ़ेंगे, इसका वर्ग गुणे दस का यहाँ पर हमारा हो जाएगा छः प्लस में छः, यहाँ हो जाएगा हमारा तीन दशमलव एक चार गुणे इसका हम जब स्क्वायर करेंगे तो हमारा कितना होगा पच्चीस पच्चीस एम कितना होता है, फटाफट बताओ मेरे प्यारे दोस्तों, पच्चीस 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 का वर्ग करेंगे तो कितना होगा, पच्चीस का वर्ग कितना होगा, पच्चीस पच्चीस एम हमारा होता है छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस होता है हमारा। दो अंक के बाद पच्चीस पच्चीस का गुणा करोगे तो हमारा दो अंक के बाद ऊपर दशमलव, दो अंक के बाद नीचे दशमलव, तो हमारा चार अंक के बाद दशमलव लगना चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ पर तीन ही अंक है, तो यहाँ पर हम जीरो लगाकर एक अंक बढ़ा दिए, हमारा चार अंक हो गया, एक दो तीन चार हो गया, गुणा दस के पावर माइनस छः। अब इसी मान को हम रख देते हैं यहाँ पर ए के स्थान पर, यहाँ से हम लिखेंगे रो बराबर आर का मान हमें कितना दिया गया है दस ओम, और ए का मान हमारा कितना निकला है तीन दशमलव एक चार गुणे दशमलव जीरो छः दो पाँच गुणे दस के पावर छः, ये हमारा मान निकला है। यहाँ से एल का मान हमें कितना पता है पचहत्तर मीटर, ये हमारा हो गया। अब यहाँ से इसको काट भी सकते हो, मीटर है ना लिखो, पाँच से काट देंगे तो पाँच दूना दस, यहाँ से हो जाएगा पंद्रह पचे पचहत्तर, हमारा पंद्रह हो गया। अब यहाँ से काट दो, यहाँ काट दो पाँच से तो पाँच तीन पंद्रह, यहाँ से हो जाएगा पाँच एक में पाँच, और इसमें से एक बचा यहाँ हो गया पाँच दूने दस, यहाँ आ गया तो पाँच हम पच्चीस, इतना हमारा हो गया। यहाँ से फिर लिख दो रो बराबर दो, इसका इसमें गुणा कर लो डायरेक्ट, यहाँ पर जगह नहीं है नीचे, वरना आपका बड़ा भी नहीं होगा। यहाँ से हो जाएगा हमारा दो दो चौके आठ और दो एकम दो और दो तिहाई छः। इधर बाकी का इधर नहीं लिखो, दो अंक के बाद दशमलव, दो अंक के बाद दशमलव लगा दो, यहाँ पर दशमलव यहाँ पर लगा दो, फिर ज़ीरो एक दो पाँच, यहाँ पर हम इसको काटने के बाद इतना लाए हैं, फिर गुणे दस के पावर छः हमारा हो गया। बटे भी हमारा, बटे हमारा तीन है, तीन ऐसे लिख देंगे यहाँ पर नीचे। अब यहाँ से इसका इसका गुणा कर लेंगे तो हमारा यहाँ से रो बराबर हो जाएगा छः सौ अट्ठा छः छः सौ दस छः दशमलव दो आठ का गुणा दशमलव ज़ीरो एक दो पाँच के साथ करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा? फटाफट बताओ मेरे प्यारे दोस्तों कितना हो जाएगा? हमारा हो जाएगा दशमलव ज़ीरो सात आठ एक दो पाँच, ये हमारा हो जाएगा। हमने गुणा कर कर देख लिया है, आप लोग भी कर लो फटाफट। दस का पावर ये छः हमारा हो जाएगा डायरेक्ट, यहाँ पर माइनस में रहेगा छः, गलती हो गई है, और यहाँ पर निकालने में यहाँ पर है, लेकिन हम यहाँ पर निकाल रखना भूल गए हैं, तो आप लोग रख दीजिए फटाफट मान। अब यहाँ से हमारा रो का मान निकल आएगा। देखो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ से रो बराबर हमारा हो जाएगा। अब इसमें हम क्या करेंगे, तीन से भाग करेंगे। यहाँ पर हमारा तीन लगा है, तीन से हम इसमें भाग कर देंगे तो हमारा आ जाएगा दशमलव दो छः गुणे दस, इससे हम इसमें भाग करेंगे दस दशमलव, ऐसे बढ़ता चलेगा, दशमलव छः दशमलव दो छः सात आठ पाँच तीन दो ऐसे आता चले जाएगा। तो आप लोग कुछ नहीं करना, दो अंक के बाद छोड़ दो, दशमलव दो छः इतना हो गया, दस के पावर हमारा माइनस छः, यहाँ से ये दशमलव को उठाकर यहाँ रख दो, तो यहाँ से हमारा रो बराबर हो जाएगा। हल्का ऊपर करके दिखा रहा हूँ आपको, रो का मान कितना होगा, रो का मान हमारे यहाँ हो जाएगा, ये दशमलव को हटाकर यहाँ रख दो, दो दशमलव छः गुणे, तो ये हमारी घात क्या हो जाएगी, बढ़ेगी, सॉरी यहाँ पर ज़ीरो लगेगा, तब हमारा यहाँ पर घात हमारा हो जाएगा दस का पावर माइनस आठ। ये हमारा रो का मान आ गया। आशा है मुझे यह प्रश्न आपको समझ में आया होगा। यह प्रश्न आप अगर जो अपने कॉपी में हल करोगे, आप किसी दूसरी की वीडियो देखोगे तो उसने दो पेज में हल कर कर दिखाया है। हमने देखो आधे ही पेज में हल कर दिया इस क्वेश्चन को, मैंने शॉर्टकट करके इसको हल कराया है। आप हल करोगे तो आपके दो पेज में आएगा सवाल। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आप परीक्षा में आता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। आशा है मुझे प्रश्न आपको समझ में आया होगा। प्यारे दोस्तों, हमारा सोलह नंबर का प्रश्न है, इसे भी हल करेंगे। कहा है एक आठ ओम प्रतिरोध वाले चालक तार में को मोड़कर इसकी लंबाई को आधा कर दिया जाए तो नए तार का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। देखो एक तार ऐसे होता है मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऐसे तार होता है एकदम बेलनाकार तार ऐसे होता है, इसे इतने से मोड़ कर यानी इतने से इसे घुमा, ये, ये मान लो एक कलम है, इसको हम ऐसे घुमा के ऐसे देखो केप को निकाल कर ऐसे कर रहे हैं, तो इसका दो गुना हो गया क्षेत्रफल ना, तो इसको तार को कह रहा है घुमा कर दो गुना कर दिया जाता है, यानी इतना करके इसे दो गुना हो गया। देखो इतना पतला था, इसे जब मोड़ दिया गया तो दो गुना हो गया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे आर बराबर में पहले दिया गया है आठ ओम। पता ही लग रहा है आर का मान दिया गया है आठ ओम। प्रतिरोध वाले चालक तार में को मोड़कर इसकी लंबाई को आधी कर दी जाती है। तो इसे हम पहले यहाँ से हल कर ले रहे हैं। इतना रो बराबर हमारा सूत्र होता है आर ये बटे यल। यहाँ से मैं आर इधर ले आएँगे तो हमारा आर बराबर हो जाएगा रो यल बटे ये। यहाँ पर आर का मान हमें आठ दिया गया है, आठ बराबर रो यल बटे ये। इसे मान लेते हैं समीकरण एक। फिर आगे जो दिया उसे रखकर हल कर रहे हैं। इधर साइड में हल कर रहे हैं, नीचे जगह नहीं है। तो यहाँ से हम हमारा क्या हो जाएगा? यहाँ से हम आर वन अब जब लगाएँगे तो हमारा हो जाएगा, यहीं पर डायरेक्ट हम ये वाला सूत्र ले रहे हैं रो बराबर नहीं लेंगे। आर वन हम बराबर हम जब लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? अभी देखो मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर समझा भी दे रहा हूँ आपको। लंबाई को जब हम आधा कर रहे हैं तो हमारा क्या हो जाएगा? यल बट्टे दो हो जाएगा और उसका क्षेत्रफल बढ़ रहा है, यानी दो गुना हो जा रहा है, यानी क्षेत्रफल हमारा दो ए हो जाएगा। तो यहाँ से हम डायरेक्ट मान रख रहे हैं, यहाँ से हो जाएगा हमारा यल का मान हम लिखे, लिखेंगे रो यल बटे दो पूरे का बटा टू ए। अब हम देखो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, देखना एक पॉइंट अच्छे से समझना क्या क्या कह रहा है। इतने के हम पूरे स्थान पर हम लोग क्या रख सकते हैं, इसे इसे हम नीचे भेज रहे हैं, आर वन बराबर रो यल बटे इसको नीचे लाएँगे तो हमारा हो जाएगा दो दूना चार ये। अब देखो इतने इतने पूरे के स्थान पर हम आठ रख सकते हैं ना, इतने बराबर यहाँ पर देखो आठ है, तो यहाँ पर हम आर वन लिख देंगे, आर वन बराबर आठ बटे चार ये हमारा हो गया। अब हम इससे इसमें भाग करेंगे तो चार दूना आठ, यहाँ से आर वन का मान हमारा आ गया दो, मेरे प्यारे दोस्तों दो आ गया, ये हमारा दो हम यहाँ पर लिख दो, ये तुम्हारा आंसर हो गया। आशा मुझे प्रश्न समझ में आया होगा। अगर जो प्रश्न समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा सत्रह नंबर का प्रश्न वही सोलह नंबर का सेम अपोजिट है, मतलब उसी का उल्टा है, यह भी हल हो जाएगा हमारा। सिंपल छोटा सा है। कहा एक चालक तार का प्रतिरोध बारह ओम है, एक चालक तार का प्रतिरोध बारह ओम है, आर बराबर में दिया गया है बारह ओम, तथा इस तार की तार को खींचकर इसकी लंबाई को दो गुना कर दिया जा रहा है, यानी लंबाई को टू एल कर दिया जा रहा है। एक तार यहाँ पर मैं बना दे रहा हूँ, ये कितना सा तार है, इतना बड़ा, इसको और खींचकर दो गुना कर दिया जा रहा है। जब इसे खींचेंगे तो इसका क्या होगा, क्षेत्रफल पतला होगा, यानी हमारा ये क्या हो जा रहा है, ए बटा दो हो जा रहा है। इसको जब दो गुना करेंगे तो उसका क्षेत्रफल हमारा कम हो जाएगा। मान लो एक इतना सा एक खेत है, एक खेत है, अब तुम इधर कह रहे हो हम इसको इधर बढ़ा रहे हैं तो ये तुम्हारे अंदर जाएगा ना, तो इससे यहाँ पर तार तार को जब खींचा जा रहा है तो पतला हो रहा है। देखो तो यहाँ पर हम ये का हमारे ये इतना हो गया हमारा, तो यहाँ से अब देखो हम क्या कर सकते हैं। यहाँ पर यल बराबर लिख लो, यहाँ पर ए बराबर लिख लो। अब इसे हम हल करने के लिए हमारा सूत्र होता है रो बराबर रो बराबर आर ए बटे यल, ये हमारा सूत्र होता है। यहाँ पर जो जो दिया मान दिया है उसे रख देते हैं फटाफट, हमारा आंसर आ जाएगा। तो इससे पहले हम रो का मान हमें नहीं दिया तो हम लोग आर का निकाल लेते तो यहाँ से हमारा आर बराबर हो जाएगा रो यल बटे ये। यहाँ से हमें आर का मान दिया गया है बारह ओम बारह ओम बराबर हम लिख देंगे रो यल बटे ये। इसे मान लेते हैं समीकरण नंबर एक, यहाँ से और हल कर रहे हैं नीचे। तो यहाँ से हमारा हो जाएगा आर वन बराबर। सिंपल वही जैसा क्वेश्चन है वैसे ही हल करेंगे। यहाँ से आर वन बराबर हमारा हो जाएगा। ये हमारा इतना रख देते हैं रो यल रो यल ये। तो हो गया हमारा। यहाँ से आर वन बराबर हमारा हो जाएगा। रो का मान हमें नहीं नहीं पता है, इसे रख देंगे रो। और यल का मान हमें कितना पता है? टू यल। और ये का मान ए बटा टू। ये मैं दिया है, पता चला है। तो यहाँ पर देखो मैं क्या कर रहा हूँ, देखो फटाफट। ये दो बट्टे में है, ऊपर चला जाएगा, हमारा गुणा हो जाएगा तो आर वन बराबर हमारा हो जाएगा फोर। इसे हम अच्छे से लिख रहे हैं, दो को इधर रखो या इधर रखो, बात एक ही है। Four rho four rho L बटे ये हमारा ये हो जाएगा। अब इतने के नीचे हम, इतने के नीचे, इतने के स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, आठ लिख सकते हैं। तो यहाँ आर वन बराबर हमारा हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर बारह हमें दिया गया है इसका मान, तो यहाँ पर हम बारह रखेंगे तो चार गुणे हमारा इसके स्थान पर बारह रखेंगे तो हमारा हो जाएगा बारह चौक अड़तालीस, यानी आर वन का मान हमारा आ गया अड़तालीस अड़तालीस ओम। आशा है मुझे यह प्रश्न आपको समझ में आया होगा। अगर जो प्रश्न समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। आगे हैं अट्ठारह नंबर प्रश्न की ओर। अट्ठारह नंबर प्रश्न एकदम इजी है, बस आप लोग इसे समझ लेना बस। और न्यूमेरिकल को हमें याद नहीं करना है, बस इसे समझना है। तो हम लोग इसे समझेंगे। कहा है तीन ओम तथा छह ओम के दो प्रतिरोधों को, को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर तुल प्रतिरोध कितना होगा। यहाँ पर लिखेंगे हल। श्रेणी क्रम में क्या होता है? श्रेणी क्रम में बराबर होता है आर बराबर R one plus R two plus R three, ऐसे बढ़ता चले जाएगा। तो यहाँ से हमें आर वन का मान दिया गया है तीस, तीन, तीन ओम, और ओम तुम ऐसे लिख सकते हो, लेकिन मैंने ऐसे लिख दिया है। और are to का मान हमें दिया गया है छः ओम, छः ओम। तो यहाँ से हमारा हो जाएगा आर बराबर हमारा सूत्र होता है R one plus R two, R two dot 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 dot, ये हमारा सूत्र होता है। यहाँ आर बराबर हमारा हो जाएगा आर वन का मान हमें तीन दिया गया है प्लस are to का मान हमें छः दिया गया है, बराबर हमारा नौ ओम हो जाएगा। ये हमारा आंसर हो जाएगा। आशा है मुझे यह प्रश्न आपको समझ में आया होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत इजी प्रश्न था, आप लोग देखते ही डर जाते हो प्रश्न को, बहुत इजी था और इम्पोर्टेंट भी है। आएगा, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट भी है, आएगा भी यह प्रश्न परीक्षा में आ सकता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
उन्नीस नंबर का प्रश्न है, बहुत इजी प्रश्न है। कहा है दो ओम तथा तीन ओम तथा पाँच ओम के प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। यदि इस संयोग के दोनों सिरों के बीच विभवांतर तीस वोल्ट तथा सॉरी यहाँ पर अच्छे से समझ में आया, दोनों सिरों के बीच तीस वोल्ट का विभवांतर हमने पहले ही कर दिया था, तीस वोल्ट विभवांतर है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहे जैसे पढ़ो, तीस वोल्ट का विभवांतर लगा दिया जाए तो प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर क्या होगा। यानी कह रहा है दोनों सिरों पर तीस ओम, तीस वोल्ट का विभवांतर लगा दिया जाए तो प्रत्येक सिर, तो प्रत्येक सिरों मतलब हर जगह कितना विभवांतर होगा, प्रत्येक प्रतिरोध के पास कितना विभवांतर होगा। तो यहाँ पर देखो मैं क्या क्या दिया गया है, हमें दिया गया है आर वन बराबर दिया गया है, आर वन बराबर दिया गया है दो ओम, ये ओम है, और फिर are to बराबर दिया गया है तीन ओम, और आर थ्री बराबर कितना दिया गया है पाँच ओम। अच्छे से समझना, आर थ्री का मान हमें पाँच दिया गया है, पाँच ओम। और फिर आगे क्या दिया गया है, आगे हमसे बी कितने बी ज्ञात करने को कहा है, और बैटरी भी दी गई है, बी बराबर में यहाँ पर सॉरी यहाँ पर तीस दिया गया है, तीस वोल्ट, बी का मान हमें तीस वोल्ट दिया गया है। और यहाँ से हम निकाल लेते हैं, श्रेणी क्रम में हमारा सूत्र होता है आर वन बराबर सॉरी are बराबर होता है R one plus R two plus R three, ये हमारा सूत्र होता है डॉट डॉट डॉट, ऐसे बढ़ता चला जाएगा, जितने प्रतिरोध होंगे उतने बार R one R two R three R four ऐसे बढ़ता चला जाएगा। तो यहाँ पर हम इसका मान रख देते हैं और हमारा आर का मान निकल आ रहा है। यहाँ पर हम सब मान रख देते हैं, तो यहाँ से आर बराबर हो जाएगा, आर वन का मान हमें कितना दिया गया दो, और are to का मान हमें दिया गया है तीन, और आर इसका पाँच दिया गया है। हमारा यहाँ से हो जाएगा हमारा दस ओम। यहाँ से हमारा सीधा आ गया, आर का मान हमारा दस ओम आ गया। अब देखो हम यहाँ इससे हमारा एक सूत्र होता है बी बराबर I R. हम लोगों ने बहुत प्रश्न हल किए हैं इस पर, बी बराबर I R होता है, तो यहाँ से हमें आई भी निकाल लेते हैं ताकि क्वेश्चन अच्छे से हल हो जाए। तो यहाँ से आई बराबर हमारा हो जाएगा, आई बराबर हो जाएगा बी बाई are. नहीं दिख रहा है, हल्का ऊपर कर रहा हूँ, ये देखो ये हो गया आई बराबर बी बाई are. तो यहाँ से आई बराबर हो जाएगा, बी का मान हमें तीस दिया गया है और आर हम निकाले हैं दस, यहाँ से दस नहीं तीस, आई का मान हमारा हो गया तीन एम्पियर, आई का मान हमारा हो गया तीन एम्पियर। अब यहाँ से हम एक काम और कर लेते हैं, प्रत्येक सिरों पर विभवांतर यानी बी का प्रत्येक सिरों पर निकाल लेते हैं, यानी पहले पर कितना है दूसरे पर कितना है। तो यहाँ से हमारा हो जाएगा बी वन बराबर हमारा सूत्र हो जाएगा I R, B one बराबर I R, B one बराबर आई इंटू are. यहाँ पर पहला आर लगाएंगे पहले के लिए, तो यहाँ से हो जाएगा हमारा बी वन बराबर आई का मान हमारा तीन एम्पियर निकला है गुणे आर का मान हमें कितना निकला निकला है, देखो यहाँ पर जो यहाँ पर हम आर का मान निकाले हैं वो नहीं रखेंगे। यहाँ पर जो हमारा आर वन का मान है उसे रखेंगे। तो यहाँ पर आर वन का मान हमारा दो है तो यहाँ से हो जाएगा हमारा दो तिहाई छः, हमारा यहाँ पर तीन वोल्ट की बैटरी पहले दो तिहाई छः, सॉरी यहाँ पर छः वोल्ट की बैटरी पहले में, पहले प्रतिरोध के पास लगेगी और बी टू निकाल लेंगे तो हमारा हो जाएगा ऐसे सिंपल में। यहाँ पर आई का मान तीन ही है, सूत्र हम एक ही बार लिखें, बार बार नहीं लिख रहे हैं। बी का मान हमारा आई का मान तीन है और यहाँ पर are to, are to का मान लगाएँगे तो are to का हमारा तीन है, गुणे यहाँ पर तीन बराबर हमारा हो जाएगा नौ वोल्ट। ये हमारा यहाँ पर नौ वोल्ट की बैटरी हो गया, पहला हमारा ये, ये दूसरा, यहाँ पर हम तीसरा निकाल रहे हैं। देखो अब तीसरा में निकालेंगे बी थ्री बराबर, तो यहाँ तीन आई का मान है ही और यहाँ पर पाँच है हमारा आर थ्री का मान, तो यहाँ से हो जाएगा तीन पचे पंद्रह, पंद्रह वोल्ट। आशा है मुझे आप प्रश्न आपको समझ में आया होगा। अगर जब प्रश्न समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अभी जाना नहीं है चैनल को छोड़कर, एक प्रश्न हमारा और है बीस नंबर का, चलो उसकी तरफ चलते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ तक बीस नंबर का प्रश्न देख लो, बस इसी के बाद हम इस वीडियो से अगले वीडियो में आएँगे। इस वीडियो को यहीं से रोक देंगे बीस नंबर प्रश्न देखने के बाद और इसे समझने के बाद। चलो इसे भी समझ लेते हैं। कहा है चार ओम के चार प्रतिरोध, चार ओम के चार प्रतिरोध, यानी आर वन बराबर भी चार दिया गया है, are to भी बराबर चार दिया गया है, आर थ्री भी चार दिया गया है और आर फोर भी चार दिया गया है। को समांतर क्रम में जोड़ने जोड़े हैं, इनके तुल्य प्रतिरोध का मान ज्ञात कीजिए। बहुत ही चीजें हैं मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही है। समांतर क्रम हमारा सूत्र होता है, पर हल लिख दे रहे हैं। समांतर क्रम का सूत्र होता है एक बट्टा आर बराबर एक बट्टा आर वन प्लस एक बट्टा are to और एक बट्टा आर थ्री, यहाँ पर प्लस लगेगा। यह सूत्र आपको किताब में मिलेगा, किताब को खोल कर देखो, आपको इस पर सवाल भी हल मिलेंगे, उदाहरण, और आपको यह सूत्र भी मिलेगा। इसका निगमन भी कराया गया होगा, देख लो। और यहाँ पर हम मान रख देते हैं, फटाफट हमारा ये हल हो जाएगा। और यहाँ पर आर फोर, और ये बढ़ाते भी जा सकते हो, लेकिन मैं चार अंक दिया, चार अंक तक रखेंगे तो एक बट्टा आर बराबर हो जाएगा एक बट्टा आर वन का मान कितना जगह है चार, और are to का मान कितना दिया गया है चार, आर थ्री का मान भी चार, आर फोर का मान भी चार, ये हमारा हो गया यहाँ तक। अब हम सारे के हर समान है, यानी सारे के हर समान है तो हम अंश को जोड़ लेते हैं। तो यहाँ से हमारा आर वन बराबर, सॉरी यहाँ पर एक बट्टा आर बराबर हो जाएगा, सबको जोड़ेंगे तो हमारा चार, और हर सबका एक ही लेंगे तो हमारा चार, और इससे काट देंगे तो हमारा एक बट्टा आर बराबर हमारा हो जाएगा एक बट्टा एक। यहाँ से हम जब कैंची गुणा करेंगे, यहाँ तिर्यक गुणा यानी क्रॉस मल्टीप्लाई इंग्लिश में जिसको कहते हैं, तो यहाँ से हमारा हो जाएगा आर बराबर एक ओम। यही हमारा आंसर हो गया। आशा है मुझे यह सारे प्रश्न आपको समझ में आए होंगे। मुझे विश्वास है कि मैंने एक एक प्रश्न आपको समझाया, आपको समझ में आए होंगे। तो समझ में आए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कीजिए। और यह प्रश्न जितने हमने आपको बताए हैं सारे प्रश्नों को तो अपने दोस्तों को बताओ, एक एक पॉइंट समझाओ, अपने से कमज़ोर बच्चों को अपने स्कूल जाओ, अपने कमज़ोर बच्चों को एक एक पॉइंट समझाओ ताकि आपका रिवाइज होता रहेगा और आप लोग पीछे के प्रश्नों को रिवाइज करते रहो ताकि एग्ज़ाम भी आने वाला है। अर्धवार्षिक परीक्षा होगी, इसके बाद वार्षिक परीक्षा होगी तो आप लोग यहीं से तैयारी करते रहो। तब तक के लिए धन्यवाद। अब मिलेंगे अगले वीडियो में इक्कीस नंबर प्रश्न से लेकर और देखो कितने प्रश्न उसमें हल करते हैं अगले वीडियो में।